नप के नीले सूने पन में हैं तूटे रहे बढ़से बादर, जाने क्यों तूट रहा है तन? बन में चिडियों के चलने से हैं तूट रहे पत्ते चर्मर, जाने क्यों तूट रहा है मन? घर के बरतन की खंखन में हैं तूट रहे दुपहर के सुवर, जाने कैसा लगता जीवन? ये मश्बूर कविता हिंदी जगत के प्रख्याद साहितकार और आलोचक नामवर सिंग की हैं, लेकिन अफसोस की बात है कि साहित्य जगत का एक और सितारा तूट लिया नामवर सिंग अब हमारे बीच में नहीं है उनका व्रत्य शरीर इतनी बीमारियों का बोज सेह नहीं पाया और वह हम सभी को छोड़ कर चुप चाप अलुदा कह गए उनके अफसान से हिंदी भाषा में जो शून ने आया है उसका इस्थान कोई नहीं ले सकता नामवर सिंग की भाषा शैली चितनी शांदार थी वो उतने ही अच्छे आलोचक भी थे उन्होंने आलोचना की भाषा में मुहावरों और लोकोतियों का प्रयोग कर इसे सर्व समान ने बनाया है शायद यही वज़ा है कि हिंदी आलोचकों में जो श्थान नामवर सिंग को हासिल है वो किसी और को नहीं महज 16 महीनों के कम समय में ही हिंदी भाषा के महान कवियों में शुमार कुनवर नारायन, केदार नाज सिंग, विश्नु खरे, कृष्णा सोबती और नामवर सिंग हमें अलविदा कह चुके हैं